Hello everyone, welcome you all the strugglers on your own channel the Unlimited Struggler. आप सभी स्ट्रगलर्स का आपके अपने चैनल The Unlimited Struggler में एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है। ICT की सीरीज़ में इसमें हम डिस्कस करेंगे आज Electronic Mail और Email क्या होता है। आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे कि Email का स्ट्रक्चर क्या होता है, कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट आइटम्स हैं जो Email करते वक्त और पढ़ते वक्त हमें ध्यान रखनी होती है। Generally examination point of view से it is one of the most important topic. यहाँ से क्वेश्चन आए हैं प्रीवियस एग्जाम में, मेल से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो उसी लिहाज से ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगा कि हमारे चैनल The Unlimited Struggler को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को हिट कर लें ताकि आपको हर आने वाले लेटेस्ट वीडियो की इंस्टेंट नोटिफिकेशन मिल जाए। हमारा फेसबुक और Instagram Page है The Unlimited Struggler के नाम से, उसको लाइक करें और फॉलो करें ताकि एजुकेशन सेक्टर से रिलेटेड हर एजुकेशनल अपडेट आप तक जल्दी से जल्दी और सबसे पहले पहुंचे। Hand written notes paper one और पेपर टू Management के सॉफ्ट फॉर्म में और हार्ड फॉर्म में दोनों तरह से अवेलेबल है, बिल्कुल मिनिमम प्राइसेस पे। अगर आप चाहिए तो आप दिए गए नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो सबसे पहले डिस्कस करते हैं Email क्या होता है। वैसे तो सबको मालूम है Email क्या होता है, लेकिन फिर भी एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से उसको समझ लें। Email क्या होता है? Email का फुल फॉर्म होता है Electronic mail. मेल मतलब एक संदेश और इलेक्ट्रॉनिक मतलब जो इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में भेजा जाता है। जब दो या दो से अधिक कंप्यूटर आपस में जुड़े होते हैं with the help of network, तो हम एक स्थान से दूसरे स्थान जो मैसेज होता है उसको नेटवर्क की सहायता से भेजते हैं। वो मैसेज एक तो जल्दी पहुंचता है, दूसरा जिसको हम भेजना चाहते हैं उसी के पास पहुंचता है, और तीसरा सबसे बड़ी बात यह है कि इलेक्ट्रॉनिकली पहुंचता है तो इसको कोई और जो है वो देख नहीं सकता है, पढ़ नहीं सकता है, किसी को मालूम नहीं है हमने क्या भेजा है और किसको भेजा है। तो यहाँ पर जो ट्रांसमिशन होता है वो टेक्स्ट बेस्ड होता है, मतलब इसमें टेक्स्ट हम कर सकते हैं। अब जो है उसमें फ़ोटो, वीडियोस, कोई फाइल आप पीडीएफ, वर्ड्स, पावर पॉइंट की फाइल आप उसके साथ अटैच करके भेज सकते हैं अपनी मेल में। तो मतलब जो मेल है हमारा एक highly secure method of communication है, जिसमें कि हम इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल्स की सहायता से जो है एक पर्सन से दूसरे पर्सन को संदेश भेजते हैं और वो जल्दी पहुँच जाता है। अब बात आती है email address क्या होता है। देखिए, बिना email address के कभी भी मेल नहीं जाता है किसी भी दूसरे पर्सन को। जब तक मेल एड्रेस जो है वो परफेक्ट नहीं होगा, एग्जैक्ट नहीं होगा, सही नहीं होगा, तब तक वो मेल दूसरी जगह नहीं पहुंच पाएगी। अब ये होता क्या है email address? Email address just एक यूज़र नेम होता है जिस भी पर्सन को हमने मेल भेजनी है, और उसके साथ डोमेन नेम लगा होता है कि जिसके, जिस सर्विस प्रोवाइडर से हमने जो है वो मेल आईडी ली हुई है या वो यूज़र नेम हमने लिया हुआ है। ये जनरली दो भागों में बटा होता है। पहला भाग होता है यूज़र नेम, बीच में एट, एट द रेट का साइन लगता है और उसके लास्ट में डोमेन नेम होता है। जैसे A B C at the rate Yahoo dot co dot in, इससे पता लगता है कि ए बी सी यूजर नेम है जिस भी पर्सन का email एड्रेस है जिसने बनाया है।
आगे एट द रेट का साइन लगता है और आगे डोमेन नेम यानी कि याहू की मेल आईडी से ये भेजा गया है। लास्ट में I N का मतलब है ये कंट्री को बताता है, इंडिया से भेजा गया है। ये कई तरह की हो सकती है, कॉम में हो सकती है, जियो भी हो सकता है लास्ट में, सी ओ एम हो सकता है, इन हो सकता है। इस तरह से बहुत सारी जो है वो मेल्स आईडी हो सकती है। डिपेंड करता है आप किस तरह के पर्सन हैं, ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हैं, आपका इंडिविजुअल फॉर्म में आप यूज़ कर रहे हैं, इस तरह से आपकी ईमेल आईडी का जो डोमेन नेम है वो डिफरेंट हो सकता है। अब structure off email क्या सा होता है, ईमेल का स्ट्रक्चर क्या इसमें होता है, जनरली कौन-कौन से टैब्स होते हैं, कौन-कौन से हेड्स होते हैं, वो समझना बहुत ज़रूरी है क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आता है एग्जाम में। देखिए इंटरनेट मेल जो होता है, Electronic mail जो होता है, उसके मैसेज को हम दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। एक तो हेडर होता है, दूसरा बॉडी होता है। हेडर बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। हेडर वो है जिसमें कि बहुत सारी फील्ड्स होती हैं, जैसे कि समरी हो गया, सेंडर का एड्रेस हो गया और डेट्स एंड टाइम हो गया। इसके अलावा जो रिसीवर है उसके बारे में इंफॉर्मेशन होती है कि किसने भेजा है मैसेज, कब भेजा है, कितने बजे भेजा है और किसके लिए भेजा गया है। तो इसमें सबसे पहले हेडर में क्या आता है, एक तो फ्रॉम। फ्रॉम मतलब कहाँ से मैसेज आया है या किसने भेजा है, इसमें सेंडर का मेल एड्रेस जो है वो होता है। फिर आता है टू। टू का मतलब है कि जिस पर्सन को भेजा गया है, जिसको टारगेट किया गया है, जो हमारे टारगेट ऑडियंस है, उसका यहाँ पे email एड्रेस जो है वो आएगा, यानी कि जो हमारे मैसेज का रिसीवर है। फिर आता है सब्जेक्ट। सब्जेक्ट जिसको हम समरी बोलते हैं कि किसके रिगार्डिंग भेजा गया है। ये एक टाइटल होता है जस्ट कि मतलब इस मैसेज में क्या होता, क्या है हमने रखा हुआ, या क्या उससे समझ आ जाता है कि किसके रिगार्डिंग बात की गई है। इसके बाद डेट होती है, जैसे मैंने आपको पहले ही बताया, टाइम होता है कि कब ये मैसेज भेजा गया है, कब मेल भेजी गई है, कौन कौन सी डेट को भेजी गई है, किस टाइम भेजी गई है। अब एक और बात आती है सीसी। सीसी को बोलते हैं कार्बन कॉपी। कार्बन कॉपी का मतलब है कि एक और पर्सन, किसी और पर्सन को हम लूप में रखना चाहते हैं कि हमने किसी को एक्स पर्सन को मैसेज भेजा, हमने वाई को सीसी में रख दिया, वाई के मेल एड्रेस को, तो जो वाई पर्सन है उसको भी पता लग जाएगा कि ये मैसेज क्या भेजा गया है। इसी तरह से बीसीसी भी होता है, एक ब्लैक कार्बन कॉपी। उसका मतलब ये होता है कि हमने जिसका एड्रेस जो है वो ब्लैक कार्बन कॉपी में रखा होगा, उस पर्सन को सारी कन्वर्सेशन पता लग जाएगी, क्या मैसेज भेजा है क्या नहीं भेजा है, लेकिन बाकी किसी को पता नहीं लगेगा कि ये बीसीसी में भी कोई पर्सन रखा गया है। इसके बाद आता है मैसेज आईडी। ये एक नंबर असाइंड होता है मैसेज का, जिसमें कि ये पता लगता है कि कहाँ से मैसेज आया है। ये एक आईडी होती है, यूनिक आईडी है, जनरली डिस्प्ले नहीं होती है। A series of received, a series of received का मतलब है जनरली एक रेंज में चलती है, एक लाइन में चलती हैं ये चीज़ें कि कब कब कौन सा मैसेज भेजा गया है वो सीक्वेंस में आता है। इसके बाद रिप्लाई टू, रिप्लाई टू का मतलब है कि वो प्रेफर्ड एड्रेस जहाँ पे आप रिप्लाई करेंगे या भेजेंगे वापस मेल को। तो इस तरह से ये स्ट्रक्चर होता है। और लास्ट में बात आती है बॉडी की। बॉडी का मतलब है वो पोर्शन जहाँ पे आप अपना मैसेज टाइप करेंगे, लिखेंगे, अटैच करेंगे डॉक्यूमेंट, वो सारा बॉडी में आता है या बॉडी उसको हम बोलते हैं। इसके नीचे सिग्नेचर का कॉलम होता है जहाँ पे आप अपना नाम लिखते हैं जनरली, अपना मोबाइल नंबर लिख देते हैं या डेजिग्नेशन लिखते हैं या इलेक्ट्रॉनिक सिग्नेचर करते हैं। ब्लैंक स्पेसिस और जो ये हमारे रहते हैं वो इसमें केस सेंसिटिव जो वर्ड्स हैं वो अलाउड नहीं होते हैं email एड्रेस में, सिर्फ और सिर्फ एट द रेट का साइन ही इसमें लगता है। तो ये एक फॉर्मेट है जो पूरी बॉडी का या पूरे स्ट्रक्चर का। देखिए सबसे ऊपर जो है वो फ्रॉम है, एलेक्स डियाज इसमें नाम आया है और आगे मेल आईडी आई है। इसके आगे डेट और टाइम और डे लिखा हुआ है, कब मैसेज भेजा गया है। उसके बाद नीचे भी डेट और टाइम है। इसके बाद टू है, किसको भेजा गया है, सब्जेक्ट लिखा हुआ है, किसके बारे में भेजा गया है, सीसी का मतलब है और कौन सा पर्सन है जिसको इस मैसेज के बारे में पता है। इसके बाद आता है बॉडी। बॉडी में देखिए सबसे पहले ग्रीटिंग्स किया गया है, फिर लिखा गया है कोई कि क्या काम है, किस मैटर के बारे में लिखा गया है, और लास्ट में सिग्नेचर का पोर्शन है जहाँ पे इसने पूरा अपना एड्रेस लिखा हुआ है, अपने नंबर्स दिए हुए हैं। तो ये एक फॉर्मेट है पूरे स्ट्रक्चर का, email का किस तरह से मेल की जाती है और किस तरह से क्या-क्या इसके हेड्स जो हैं वो याद रखना जरूरी है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for listening, thanks for watching.